दोस्तों, आप सभी का Only Top Study में स्वागत है। Railway Group D भर्ती 2022 के लिए Only Top Study आपके लिए लेके आया है 50 दिनों में 120 वीडियो का एक क्रैश कोर्स, जिसमें आपको पूरा complete math, complete reasoning, complete science और कंप्लीट जीके कवर कराई जा रही है। अगर आप चाहते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट इस कोर्स को कंप्लीट कवर करना तो अभी आप इस चैनल के साथ में जुड़ जाइए। नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, खुद भी सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों तक भी पहुंचाइएगा, बेल आइकन को ऑन रखिएगा, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को जितनी भी वीडियो मिलेगी उनके नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। सुबह पाँच बजे करंट अफेयर, दोपहर में दो बजे Reasoning मैथ और रात में नौ बजे दोस्तों आपका GK Night Quiz. इन सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर पहुंच जाएंगे। जितनी वीडियो अभी तक अपलोड हो चुकी है उन सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहां से जाके आप वो सारी वीडियोस देख सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे दोस्तों टाइम स्पीड distance, जिसमें पंद्रह टाइप के क्वेश्चन कवर करेंगे, उनकी शॉर्ट ट्रिक देखेंगे और ये बिल्कुल बेसिक से और सा-, सारे टाइप के क्वेश्चंस कवर करेंगे दोस्तों जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अभी तक Railway Group D में जिस टाइप के क्वेश्चंस बने हैं वो सब कुछ इस वीडियो में आपको मिल जाएंगे टाइम स्पीड distance से। ऐसे ही मैं सारे चैप्टर वाइज चीज़ें कवर करा रहा हूँ। बिल्कुल बेसिक से मैं आपको कुछ चीज़ें समझाता हूँ, ये समझ लीजिएगा, ये क्वेश्चन को सोल्व करने में हेल्प करेगी। देखिए दोस्तों, चाल को कैसे निकालते हैं, आपने कितनी दूरी को कितने समय में कवर किया, ठीक है। मान लीजिए आपने 20 किलोमीटर की दूरी को 5 घंटे में कवर किया तो 4 किलोमीटर प्रति घंटा आपकी स्पीड आ गई है, ठीक है, यानी कि चाल आ गई है। समय कैसे निकालते हैं, आपने 20 किलोमीटर की दूरी को 4 किलोमीटर प्रति घंटा से कवर किया तो 5 घंटे में आपने कवर कर ली, ये आपका समय आ गया। अब दोनों चीज़ हमारे पास है, चाल भी है और समय भी है, तो इससे आप दूरी निकाल सकते हैं इन दोनों की मल्टीप्लाई करके, यानी कि 20 किलोमीटर की दूरी को आपने 4 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से 5 घंटे में कवर कर लिया। ये बिल्कुल बेसिक चीज़ें हैं, ये मेरे हिसाब से सभी स्टूडेंट को पता होगी, बट उन, मैं उन स्टूडेंट को भी ये चीज़ें बता रहा हूँ जो पहली बार, अ, मतलब चैप्टर को देख रहे होंगे। दोस्तों इसमें एक छोटी सी चीज़ ये भी होती है, कई बार क्वेश्चन में क्या होता है कि मीटर पर सेकंड में आपको, अ, जो स्पीड है वो दे दी जाएगी और आपको किलोमीटर प्रति सेकंड में निकालनी होगी। तो जब भी मीटर पर सेकंड से आपको किलोमीटर पर, अ, आर में निकालना होगा तो उस समय अट्ठारह बटे पाँच की मल्टीप्लाई करनी होगी मीटर पर सेकंड में। ये चीज़ें बिल्कुल बेसिक है जो कि हर एक स्टूडेंट को पता होनी चाहिए, क्योंकि जब क्वेश्चन को सोल्व करते हैं और ऐसी चीज़ें नहीं पता होती है तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम वहीं पर आ जाती है, ठीक है, समझाने में भी प्रॉब्लम होती है। तो मीटर पर सेकंड को दोस्तों कभी भी किलोमीटर प्रति घंटा में कवर करना है तो अट्ठारह बटे पाँच से मल्टीप्लाई करनी है, ठीक है, मीटर पर सेकंड में। और अगर किलोमीटर से मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना है तो किलोमीटर पर आर में दोस्तों क्या करना है, अब की बार पहले अट्ठारह बटे पाँच की मल्टीप्लाई की थी तो पाँच बटे अट्ठारह की कर देंगे। तो ये आप लोग याद कर लीजिए या फिर इसको मतलब याद ही कर लीजिए, ठीक है।
अच्छा, जब भी किलोमीटर से मीटर, मीटर में आ, सेंटीमीटर में जाते हैं तो हर एक स्टेप में दोस्तों हज़ार की मल्टीप्लाई होती चली जाती है, तो ये भी आपको काम आएगा, ठीक है। और जब नीचे से ऊपर की ओर जाएंगे यानी कि सेंटीमीटर से मीटर, मीटर से किलोमीटर में, तो आपको हज़ार से डिवाइड करना है। वैसे ही घंटे से मिनट और मिनट से सेकंड में आएंगे तो जब नीचे की साइड को आएंगे तो साठ से मल्टीप्लाई, और जब सेकंड से मिनट और मिनट से आर में जाएंगे तो साठ से डिवाइड। ये कुछ बेसिक चीज़ें थी जो आप लोगों को पता होनी चाहिए थी टाइम स्पीड distance के बारे में। चलिए अब क्वेश्चन को सोल्व करते रहेंगे और चीज़ों को देखते रहेंगे और समझते रहेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ जाए दोस्तों तो प्लीज़ आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, एक साइकिल सवार को आठ घंटे में 80 किलोमीटर की दूरी तय करनी है, ठीक है। 80 किलोमीटर की दूरी आठ घंटे में कवर करनी है। यदि उसने पाँच घंटे में केवल चौथाई दूरी ही तय की हो, ध्यान से सुनिएगा, अगर पाँच घंटे में उसने चौथाई दूरी ही तय की हो तो बताओ वह शेष दूरी को बचे समय में तय करने के लिए किस चाल से चलना होगा। तो बिल्कुल आसानी से हो जाएगा। चलिए इसके सॉल्यूशन को मैं बिल्कुल डिटेल में आपको समझाऊंगा। तो देखिए भाई, यहाँ पर क्या बोला था दोस्तों क्वेश्चन में कि एक साइकिल सवार ने आठ घंटे में 80 किलोमीटर की दूरी तय करनी है, ठीक है। तो आठ घंटे में 80 किलोमीटर की दूरी तय करनी है, बट फिर यहाँ पर एक यदि लगा के बोला, यदि उसने पाँच घंटे में केवल चौथाई दूरी तय की, तो पाँच घंटे में अगर चौथाई दूरी तय करेगा दोस्तों तो 80 में मल्टीप्लाई कर लेंगे हम एक बटा चार की, यानी कि चार से डिवाइड कर देंगे, तो 20 किलोमीटर की दूरी दोस्तों उसने तय कर ली होगी कितने में, पाँच घंटे में, ठीक है। केवल चौथाई दूरी तय की है ना, तो 20 किलोमीटर दूरी उसने पाँच घंटे में कवर कर ली है। यदि आ, कर ली है, आ, यदि की है तो बताओ वह शेष दूरी को बचे समय में करने के लिए किस चाल से चलेगा, ठीक है। तो बचा समय कितना है दोस्तों, अब पाँच घंटे उसने खर्च कर लिया आठ में से, तो बचे कितने, तीन घंटे, और दूरी कितनी बची है दोस्तों, बीस कवर होगी तो साठ दूरी बची है, तो साठ को मैं तीन से डिवाइड कर दूंगा, बीस किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से उसको चलना पड़ेगा बाकी की दूरी को कवर करने के लिए, ठीक है। इजी क्वेश्चन था, इजीली हो जाएगा, ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं एग्जाम में। मैं आपको सारे ही क्वेश्चन वो कवर कराने वाला हूँ दोस्तों जो एग्जाम ओरिएंटेड है और एग्जाम में बन सकते हैं, ठीक है। चलिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है। दूसरा क्वेश्चन दोस्तों है, और आप खुद भी ट्राई कर सकते हैं भाई, अगर आपको कोई भी क्वेश्चन देखना है और मतलब ये सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप वीडियो को पॉज करके ट्राई करके आप कमेंट बॉक्स में आंसर बता सकते हैं। क्वेश्चन है, एक हवाई जहाज किसी दूरी को 40 मिनट में तय करता है, किसी दूरी को, ठीक है, उसकी औसत चाल 240 किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है। यदि उस दूरी को 30 मिनट में तय करना हो तो हवाई जहाज की चाल क्या होगी। अच्छा, अब हमें यहाँ पे दोस्तों दो चीज़ें मिल गई हैं, एक तो उसकी औसत चाल 240 किलोमीटर प्रति घंटा है, उसकी औसत चाल 240 किलोमीटर प्रति घंटा है, और एक हवाई जहाज किसी दूरी को 40 मिनट में तय करता है, ठीक है। अच्छा, तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे दूरी निकाल लूँगा। तो यहाँ पे दोस्तों अगर मैं बात करूँ तो जब भी हमें दूरी निकालनी होती है तो दो चीज़ें चाहिए होती है, टाइम और स्पीड। हमारे पास दोनों हैं, बट एक प्रॉब्लम है दोस्तों, ये टाइम जो है ना ये मिनट में है, तो इसको घंटे में बदलने के लिए 60 से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो 40 बटे साठ मल्टीप्लाई दोस्तों हम स्पीड से कर देंगे, 240 किलोमीटर प्रति घंटा से है, ठीक है। तो ये आपका जीरो से जीरो कट जाएगा, छः चौक चौबीस, तो चार चौक सोलह, यानी कि जो दूरी आ गई दोस्तों, distance आ गई वो 160 किलोमीटर की आ गई। अब हमारे पास दोस्तों दूरी आ गई 160 किलोमीटर, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम किसी को? 160 किलोमीटर की दूरी को हमें 30 मिनट में कवर करना है, ठीक है। तो 160 किलोमीटर की दूरी को जब मैं 30 मिनट में कवर करूँगा, एक किलोमीटर में है दोस्तों, तो इसको घंटे में बदलना पड़ेगा, तो इसको भी 60 से डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। 60 ऊपर चला जाएगा तो यहाँ पर 60 यहाँ पे आ जाएगा, तो ये हो गया आपका जीरो से जीरो, तीन दूनी छः, तो ये आपका हो जाएगा सोलह दूनी बत्तीस, यानी कि 320 किलोमीटर प्रति घंटे से चलना होगा अगर उसको उसी दूरी को यानी कि 30 मिनट में कवर करना होगा, तो 320 किलोमीटर प्रति घंटा से उसको चलना होगा। I hope कि ये क्वेश्चन भी आप लोगों को समझ आ गया होगा, ठीक है दोस्तों। अब धीरे धीरे थोड़ा सा लेवल बढ़ाएंगे, ऑलराइट। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। तीसरा क्वेश्चन है, दो मित्रों का घर एक दूसरे से 90 किलोमीटर की दूरी पर है। बिल्कुल, चलिए ये हो गए हमारे दो मित्र और इनकी जो बीच की distance है 90 किलोमीटर की दूरी हो गई, ठीक है। क्रम से 20 और 25 किलोमीटर पर चलते हैं, यानी कि दो जो मित्र हैं, मैं मान लेता हूँ ये ए है और ये बी है, एक इधर से चलता है और एक इधर से चलता है। एक चल रहा है 20 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से और बी चल रहा है 25 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से, ठीक है। यहाँ पे लिखा है चलने से एक दूसरे से मिलने चलते हैं, दोनों पहले मित्र के घर से कितनी दूरी पर मिलेंगे और कितने समय बाद मिलेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों अगर मैं बात करूँ इन दोनों को, देखिए हमारे पास यहाँ पर दो चीज़ें हैं, एक तो चाल आ गई यानी कि स्पीड आ गई, ठीक है, 20 किलोमीटर प्रति घंटा और 25 किलोमीटर प्रति घंटा। दूरी हमें पता ही है 90 किलोमीटर। तो जब हमारे पास दो चीज़ें होती है, समय हमें निकालना है, ठीक है ना। दोनों के, दोनों पहले मित्र के घर से कितनी दूरी पर मिलेंगे, तो हमारे पास एक चीज़ निकालने के लिए यहाँ पे समय निकल सकता है इजीली, ठीक है। तो समय को निकालने के लिए दोस्तों क्या करेंगे, इसको मैं इरेज कर देता हूँ या फिर ऐसे ही कर लेते हैं। दोनों के चाल को प्लस करिए, 20 और 25 कितना होगा, 45 किलोमीटर प्रति घंटा। 90 किलोमीटर की दूरी को जब 45 किलोमीटर प्रति घंटा की दूरी से कवर करेंगे तो सॉरी, तो कितना 2 घंटे में दोस्तों कवर हो जाएगा, कितने में, 2 घंटे में कवर हो जाएगा। पूछा है कि पहले वाले मित्र से कितनी दूरी पर मिलेंगे, पहले वाले मित्र के घर से कितनी दूरी पर। तो पहला मित्र जो है वो 20 किलोमीटर प्रति घंटा से चल रहा है, वो 2 घंटे में कितना चला होगा, 20 किलोमीटर प्रति घंटा मल्टीप्लाई 2, तो कितना 40 किलोमीटर की दूरी पर मिलेंगे पहले वाले के घर से। I hope कि आपको ये समझ आ गया होगा। ये भी एक अच्छा क्वेश्चन था, इजीली कर लोगे। ऐसे क्वेश्चन Railway Group D में पूछे जाते हैं।
दोनों घर की दूरी, दोनों के दोस्तों के घर की दूरी 90 किलोमीटर, एक 20 किलोमीटर प्रति घंटा से चल रहा है, एक आपका चल रहा है यहाँ पे, एक चल रहा है 25 किलोमीटर प्रति घंटा से, ठीक है। अब दोनों को प्लस कर दिया मैंने, 25 और 20 को, 45 किलोमीटर प्रति घंटा। अब इस दूरी को मैं प-, 45 से डिवाइड कर दूंगा तो 2 घंटे में कवर हो गया, यानी कि पूरी distance 2 घंटे में कवर होगी। मेरे को जानना है कि पहले वाला कितना चला होगा, तो 20 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से 2 घंटे में ये 40 किलोमीटर चल दिया होगा। I hope कि ये भी आप लोगों को समझ आ गया होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों अगर आपको कुछ भी चीज़ ऐसी लगे कि समझ में नहीं आ रही है या फिर मेरे को कुछ इम्प्रूवमेंट करना है तो कमेंट बॉक्स में बेझिझक बता देना। मैं आपके लिए ही मेहनत कर रहा हूँ और आप लोगों को पता भी चल रहा होगा कि मेहनत हो रही है, तो आपका सपोर्ट भी मेरे लिए उतना ही मायना रखता है जितना मैं आपको सपोर्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपना रिस्पॉन्स ज़रूर दीजिएगा। यहाँ पे देखिएगा आज का ये जो क्वेश्चन है, मोहन ए से बी तक 10 किलोमीटर प्रति घंटा, बी से सी तक 15 किलोमीटर प्रति घंटा, सी से डी तक 25 किलोमीटर प्रति घंटा चाल से चलता है। यदि ए बी और बी सी और सी डी तो पूरी यात्रा में उसकी चाल क्या होगी। अब यहाँ पर दोस्तों ये दो टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। एक तो क्वेश्चन होता है अगर इन तीनों की या, जो दूरी होगी, मान लीजिए ये मैं ड्रॉ करता हूँ ए से ए, ठीक है, फिर यहाँ पे बी, यहाँ पे सी और ये डी, अगर ये तीनों इक्वल distance है तो इसके लिए एक ट्रिक होती है, वो मैं बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे समझिएगा थोड़ा सा, इसको समझाने के लिए मैंने ये चीज़ें पहले ही ड्रॉ कर ली है क्योंकि ईजिली समझ में आ जाएगा, ठीक है भाई। तो मोहन ने ए से बी तक 10 किलोमीटर प्रति घंटा, ए ये हो गया हमारा, बी होगा, इन दोनों के बीच की जो स्पीड रही है वो 10 किलोमीटर प्रति घंटा रही है। फिर बी से सी तक रही है 15 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, मोहन की, और सी से डी तक रही है 25 किलोमीटर प्रति घंटा। पूछा है अगर तीनों के बीच की दूरी इक्वल है, A B B C C D के बीच की दूरी इक्वल है, तो पूरी यात्रा में उसकी चाल क्या होगी, यानी कि उसकी पूरी यात्रा के दौरान चाल पूछी गई है। तो इसमें दोस्तों हमारी है कि ये औसत चाल निकालने के लिए एक ट्रिक होती है, आपको याद नहीं करनी, बस ये ध्यान रखना है कि अगर दूरी तीनों की इक्वल है तो थ्री की मल्टीप्लाई कर देनी है तीनों जो आपकी ये चाल लिखी है, ठीक है, यानी कि three multiply ten multiply fifteen multiply twenty five, कोई दिक्कत नहीं है, सभी को समझ आ गया होगा, इतना बेसिक सी चीज़ है। अब नीचे क्या है ये थोड़ा सा समझिएगा कि जो ये दूरी है ना, जैसे दस पंद्रह, पहले एक्स वाई, मैंने एक्स वाई लिखा है, वाई जेड लिखा है, और मतलब तीनों की मल्टीप्लाई होगी, पहले इन दोनों की मल्टीप्लाई, फिर इन दोनों की, और फिर इन दोनों की, आ, पहले की और लास्ट वाले की, ठीक है। अब इनकी मल्टीप्लाई करेंगे तो इसको बस ये एक बार इक्वेशन बन जाएगी तो सोल्व हो जाएगा। ऊपर वाला समझ में आ गया, नीचे दस और पंद्रह की कर दी मैंने, फिर पंद्रह और पच्चीस की कर दी, और फिर दस और पच्चीस की कर दी, ये हो गया, ठीक है। अब इसको सोल्व करना है, आंसर आपके सामने है। अब ऊपर वाला सोल्व करेंगे दोस्तों, ये नीचे वाला कर लीजिए क्योंकि ये नीचे वाला सिर्फ प्लस होगा, तो सात सौ पिछहत्तर आ गया, पच्चीस से कट गया पिछहत्तर इकतीस बार, तो यहाँ पे ऊपर वाला अगर मैं सोल्व करूँ तो चार सौ पचास divide by thirty one divide करेंगे फोर्टीन पॉइंट फाइव वन, ये आपका आंसर आ जाएगा। यानी कि इसकी पूरे मोहन की जो पूरी की पूरी यात्रा के दौरान औसत चाल रहेगी वह क्या हो जाएगी दोस्तों, फोर्टीन पॉइंट फाइव वन। तो I hope कि ये क्वेश्चन आप लोगों को समझ आया होगा, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। आ, ऐसा हो सकता है कि एग्जाम में इस टाइप का क्वेश्चन आपके देखने को मिल जाए, ठीक है। चलिए इसके अलावा एक क्वेश्चन और है जो कि अच्छा क्वेश्चन है, इसको भी देख लेते हैं। एक साइकिल सवार एक निश्चित दूरी को, ध्यान से सुनिएगा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लिखा है इसमें, एक निश्चित दूरी को, यानी कि एक फिक्स दूरी है, छः किलोमीटर प्रति घंटा, शेष आधा पाँच किलोमीटर प्रति घंटा से चलकर पूरा करता है, ग्यारह घंटे का समय लेता है, वह दूरी कितनी होगी। अब हमारे पास स्पीड है, समय है, तो इसका मतलब चीज़ें तो निकल जाएगी, बट यहाँ पे कुछ इस प्रकार से चला है वो, किस प्रकार से, मैंने distance जो बीच की दूरी है उनको डिवाइड कर दिया दो भागों में। इन इसने आधी दूरी तो छः किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से कवर की है और आधी की है पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, ठीक है। और पूरी दूरी को जो टाइम लगाया है दोस्तों कवर करने में, वो लगाया है ग्यारह घंटे, ठीक है। तो वो कितने लगे, ग्यारह आवर्स। तो इसको कैसे सोल्व करेंगे, सिंपल सा है। पहले वाला जो पॉइंट लिखा था हमारा, क्या लिखा था दोस्तों, समय निकालने के लिए दूरी बटे चाल लिखी थी। भाई दूरी को मैं दूरी जो होगी उसको डिवाइड कर दूंगा चाल से, बट यहाँ पे दूरी नहीं दी गई है तो दो चीज़ें दी गई है उनसे निकाल लेंगे। कैसे निकालेंगे, देखिए मैं x मान लेता हूँ, एक x छः किलोमीटर की प्रति घंटा से चला है प्लस दूसरी x जो दूरी है, यानी कि दोनों इक्वल है ना, तो वो पाँच किलोमीटर प्रति घंटा से, और कितना समय लिया, ग्यारह घंटे ले लिए इसने, ऐसे ही तो कुछ हुआ है ना। तो अब इनकी दोस्तों हम क्या कर लेंगे, ऐसे करके कुछ अपना वो हो जाएगी, ठीक है ना। देखिए मैं यहाँ पे आप लोगों को बता देता हूँ क्योंकि वहाँ पे पेज छोटा पड़ रहा था, ठीक है ना। तो इस तरीके से एक इक्वेशन बन गई हमारी, इसको सोल्व करेंगे तो आपका ग्यारह एक्स किसके आ जाएगा, थर्टी इंटू आपका इलेवन के, ठीक है भाई। तो ये आपका x की वैल्यू यहाँ पे कितनी आ जाएगी, थर्टी आ जाएगी, क्योंकि ग्यारह से ग्यारह कट जाएगा, है ना। तो x की वैल्यू अगर थर्टी आ गई तो पूछा क्या है, वह दूरी कितनी होगी। तो एक x की वैल्यू दोस्तों थर्टी है, तो दूरी कितनी है, टू एक्स है, क्योंकि आधा एक्स वो चला है अलग स्पीड से, आधा एक्स अलग स्पीड से, तो साठ किलोमीटर पूरी दूरी हो जाएगी वो। I hope कि आपको ये भी क्वेश्चन समझ आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो एक क्वेश्चन और है ऐसा ही, उसको भी देख लेते हैं।
क्वेश्चन है दोस्तों, बस थोड़ा सा उससे एक स्टेप आगे होगा। एक व्यक्ति तीन समान दूरियों को क्रमशः 15 किलोमीटर प्रति घंटा, 12 किलोमीटर प्रति घंटा और 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करता है। यदि तीनों दूरियों को तय करने में 12 घंटे लगे तो प्रत्येक दूरी को कितने आ, कितनी है? तो प्रत्येक दूरी अब की बार बताना है, यानी कि मतलब एक ही एक्स की वैल्यू बतानी है। भाई ये वाली दूरी होगी, मैंने इसको तीन भागों में डिवाइड कर दिया, ठीक है। अब एक्स ये होगी, एक्स ये होगी, तो मेरे को सिर्फ एक एक्स की वैल्यू बतानी है, पूरी दूरी नहीं बतानी है। और इसमें मैं एक पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा से चल रहा हूँ, एक बारह किलोमीटर और एक पंद्रह बारह और एक बीस, हाँ, तो इस प्रकार से मैं चल रहा हूँ। तो इसको भी वैसे ही कर लेंगे, ठीक है। इसको कैसे करेंगे, एक्स बटे पंद्रह, ठीक है, प्लस एक्स बटे बारह प्लस एक्स बटे बीस, और कितने घंटे में दोस्तों कवर कर ले रहा है, बारह घंटे में। तो इन सबको इक्वल रख लेंगे बारह के। अब इसको सोल्व कर लीजिए, तो यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा दोस्तों, आ, इसको हम पहले वो कर लेंगे, सोर्ट कर लेंगे, ठीक है। तो सोर्ट कर लेंगे, पाँच से आ, कर लेंगे, कितने से हो जाएगा ये, बारह बीस और आ, ये देखिए जब ये वाली इक्वेशन बनती है ना, तो इन तीनों का हम क्या ले लेंगे दोस्तों, एलसीएम ले लेंगे। कितना आ गया, सिक्सटी, ठीक है। तो पंद्रह चौक साठ तो फोर एक्स हो जाएगा, बारह पंजे साठ तो फाइव एक्स हो जाएगा, और बीस तिया साठ यानी कि थ्री एक्स हो जाएगा। तो ये हमें बस सोल्व करना है, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका इसको अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो ये सभी को प्लस करेंगे ट्वेल्व एक्स और ट्वेल्व की मल्टीप्लाई करेंगे इसमें, तो ट्वेल्व से ट्वेल्व कट गया तो एक्स की वैल्यू सिक्सटी आ गई, ठीक है। इस वाली कंडीशन में दोस्तों यहाँ पे एलसीएम लेके हम इसको सोल्व कर लेते हैं। ऊपर वाले क्वेश्चन में भी वैसे ही किया था, ठीक है। अगर किसी को कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि एक कार किसी दूरी की यात्रा को 10 घंटे में 48 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलकर पूरी करती है। यदि उस दूरी की यात्रा को 8 घंटे में पूरा करना हो तो कार की रफ्तार को कितना बढ़ाना होगा। अब सबसे पहले हमारे पास दो चीज़ें आ गई दोस्तों। दो चीज़ें कौन सी, एक तो कार की दूरी को 10, मतलब एक, एक कार किसी दूरी को 10 घंटे में कवर करती है 48 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से, यानी कि हम यहाँ से दूरी निकाल सकते हैं, distance हम यहाँ से निकाल सकते हैं, क्योंकि भाई हमने 10 घंटे में 48 किलोमीटर प्रति घंटा से दूरी को कवर किया तो वो दूरी है 480 किलोमीटर, ठीक है। अब क्या बोल रहे हैं कि इसी दूरी को अब हम 8 घंटे में कवर करना चाहते हैं, तो बिल्कुल जी 8 घंटे में भी कवर हो जाएगा, इसको 8 से डिवाइड कर दीजिए, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, आठ छः अड़तालीस, साठ किलोमीटर प्रति घंटा। अगर हमें इसी दूरी को आठ घंटे में कवर करना है तो हमें चलना होगा सिक्सटी किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से। ठीक है, पूछा क्या गया था यहाँ पे, आठ घंटे में पूरा करता है तो कार की रफ्तार को कितना बढ़ाना होगा। तो कितना बढ़ा दोस्तों, पहले अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा से चल रहे थे, अभी साठ से चलना पड़ेगा, तो बारह किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से हमें बढ़ाना पड़ेगा। ठीक है, अगर बढ़ाने की बात की गई है तो बारह किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से बढ़ाना पड़ेगा। I hope कि आप लोगों को समझ आ गया होगा। ठीक है, चलिए एक और यहाँ पे क्वेश्चन देखते हैं, इजी है, हो जाएगा, और ऐसे क्वेश्चंस भी बनते हैं दोस्तों एग्जाम में। क्वेश्चन है कि ए तथा बी की चालों का अनुपात टू is to three है। ए और बी की चालों का अनुपात लिख लेता हूं मैं, ए दूसरी साइड में बी, और चाल का अनुपात क्या है टू is to three, ये मैं लिख लेता हूँ यहाँ पे स्पीड का भाई। ठीक है, आ, किसी निश्चित दूरी को तय करने में ए बी जो है दस मिनट अधिक लेता है, ए बी से दस मिनट अधिक लेता है, यानी कि ए बी से दस मिनट अधिक लेता है। यदि ए किसी चाल आ, पहले से दुगनी हो तो इसी दूरी को तय करने में कितना समय लेगा। अब जब ये वाली कंडीशन होती है ना, अगर दोस्तों यहाँ पर आपकी स्पीड की चाल ये है टू is to three, तो टाइम क्या हो जाएगा आपका, टाइम का जो रेशो होगा वो अपोजिट हो जाएगा, थ्री is to to. ये इस चीज़ का लॉजिक मैं बता देता हूँ क्योंकि कुछ स्टूडेंट कंफ्यूज हो चुके होंगे। आपकी स्पीड ये है, जो कम स्पीड से चलेगा वो ज़्यादा टाइम लेगा, तो भाई ये ए जो है ना ये चलेगा तो टू की स्पीड से, तो ये थ्री टाइम लेगा। मैंने ये थ्री को इधर रख दिया और टू को मैं इधर रख दूंगा, ठीक है, क्योंकि स्पीड का अपोजिट होता है टाइम और टाइम का अपोजिट होता है आपकी स्पीड। अगर टाइम ज़्यादा है तो स्पीड कम होगी, टाइम कम है तो स्पीड ज़्यादा होगी। ये सिंपल सी बात है, समझ में आई या नहीं ये बता दीजिए। तो गाइज यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे हमें स्पीड का रेशो मिल गया, टाइम का रेशो मिल गया। पूछा क्या था कि ए बी से दस मिनट अधिक लेता है, तो ये कितना टाइम अधिक ले रहा है, रेशो के हिसाब से तो केवल एक ले रहा है, रेशो के हिसाब से ए बी से केवल एक रेशो अधिक टाइम ले रहा है, तो यहाँ पर दस इसके इक्वल रख लेंगे, यानी कि एक रेशो की वैल्यू हमें टेन मिल गई। ठीक है, पूछा क्या है, तो वह इस दूरी को तय करने में कितना समय लेगा, तो ए की चाल पहले से दुगनी हो जाए तो ए की चाल को दुगनी कर दीजिए, तो कितना समय लेगा दोस्तों, आप पहले ही निकाल लीजिए कितना समय लेगा। तो यहाँ पर अगर मैं ए की बात करूँ, ए जो है वो कितने की कितना समय ले रहा है, वैसे तो तीन समय ले रहा है, एक रेशो की वैल्यू आपकी दस हो गई, तो यहाँ पे थ्री मल्टीप्लाई टेन कर लेंगे, ठीक है, थ्री मल्टीप्लाई टेन, यानी कि जो ए है वो कुल तीस मिनट लेगा, और अगर पहले से दुगनी चाल कर दी जाएगी तो दो से डिवाइड कर देंगे, यानी कि अब वो पंद्रह मिनट लेगा।
ये सिंपल सी चीज़ थी, समझ आई या नहीं ये बता दीजिए। हमें रेशो अगर कभी भी दोस्तों टाइम का दे दिया जाए तो हम स्पीड का रेशो निकाल लेंगे। स्पीड का रेशो दिया गया था इस क्वेश्चन में तो टाइम का निकाल लिया। टाइम के रेशो के अकॉर्डिंग यहाँ पे ए बी से दस मिनट अधिक लेता है तो रेशो के हिसाब से केवल एक रेशो अधिक है, थ्री टू से वन ज़्यादा है, तो यहाँ पर एक रेशो बराबर टेन मिनट हो गया। तो ये कुल समय कितना ले रहा है, थर्टी। अब पूछा है कि अगर एक ही चाल को दुगनी कर दी जाए तो कितना समय लेगा। अगर ये अभी थर्टी ले रहा है तो दुगनी करने पर पंद्रह मिनट लेगा। सिंपल सी बात है, समझ आ गया सभी को। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अब दोस्तों इस वाले क्वेश्चन को आप लोग सोल्व करके बताएंगे, ठीक है। ये I think आपका दसवां कौन सा क्वेश्चन होगा, दसवां क्वेश्चन है ये, है ना। इसको सोल्व करके बताइए कि अपनी वास्तविक चाल की तीन बटे चार चाल से चलकर एक व्यक्ति अपने गंतव्य स्थान पर नियत समय से बीस मिनट देरी से पहुंचता है, इस दूरी को वास्तविक चाल से तय करने में कितना समय लगेगा। तो यहाँ पर दोस्तों हमें एक चीज़ तो पता चल गई, क्या चल, चल गई, अपनी वास्तविक चाल से, यानी कि खुद की चाल को कंपेयर कर रहा है अब से और पहले से। तो तीन बटे चार जो होगा ये आपका, ये जो मैं लिखूंगा अभी यहाँ पे तीन बटे चार, अपनी वास्तविक चाल का तीन बटे चाल, चार से चाल से चलकर एक व्यक्ति अपने गंतव्य स्थान पर बीस मिनट देरी से पहुंचा है। यानी कि अब वो जो चल रहा है ना दोस्तों, अब, अब वो चल रहा है तीन की स्पीड से अब, ठीक है, और पहले वो चलता था चार की स्पीड से, ठीक है। तो पहले चलता था, पहले, अब मैं इसको यहीं पे बताता हूँ, यहीं पे समझ में आएगा, ठीक है ना। तो इसको देखिएगा थोड़े ध्यान से भाई, तीन बटे चार लिखा है, पहले वो तीन की स्पीड से चलता था, अब वो चार की स्पीड से चल रहा है। आ, चाल से चलकर एक व्यक्ति अपने गंतव्य स्थान पर नियत समय से बीस मिनट देरी से पहुंचा है, ठीक है। तो अब वो तीन की स्पीड से चल रहा है, अपनी वास्तविक चाल की तीन बटे चार, सॉरी अब वो तीन की स्पीड से चल रहा है, पहले वो चार से चलता था, तो इसीलिए वो बीस मिनट देरी से पहुंचा है। तो आप लोग इनके उसी की, तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों, अब अगर वो कम स्पीड से चलेगा पहले के मुकाबले तो वो 20 मिनट देरी से पहुंचता है। तो इन दोनों के बीच में जो रेशो का डिफरेंस है दोस्तों वो केवल वन का है, और समय का कितना डिफरेंस है बीस का, यानी कि एक रेशो के बराबर बीस मिनट है, ठीक है, चाल में। तो एक रेशो के बराबर बीस मिनट है, और मैंने क्या बताया था, ये चाल का रेशो है इसकी, तो इसके समय का रेशो क्या हो जाएगा, तीन बटे चार है तो चार बटे तीन हो जाएगा। यानी कि अब वो तीन की चाल से चलता है तो चार समय लेगा, और चार की चाल से चलता था तो तीन समय लेता था। तो अब और पहले में उसको मैंने टाइम का भी जो है रेशो निकाल लिया। अब टाइम के रेशो में दोस्तों एक मिनट में बीस आ रहा है, ठीक है, ये भी आप लोग समझ गए होंगे समय में।
तो अगर मैं उसका पूरा समय निकालूं, ठीक है, इस दूरी को वास्तविक चाल से चल आ, से तय करने में कितना समय लेगा, तो यहाँ पे अगर मैं इसका पूरा समय निकालूं तो तीन से मल्टीप्लाई बीस की कर दूंगा, क्योंकि एक रेशो बराबर बीस है, तो तीन का मल्टीप्लाई करने पर दोस्तों क्या आ जाएगा, तीन, पहले तीन रेशो में कवर कर लेता था ना, और एक रेशो की वैल्यू बीस है, तो साठ मिनट में वो कवर कर लेता था। अभी क्या है, अभी कितने में पूछा है कि दूरी को वास्तविक चाल से तय करने में कितना समय लगेगा, तो वास्तविक चाल को यहाँ पे आप लोग, हाँ ये वास्तविक ही आ जाएगा, यानी कि साठ मिनट लग जाएंगे, ठीक है, क्योंकि मैं इसको पहले पहले वाले से मल्टीप्लाई कर लिया ना, अगर आप इससे मल्टीप्लाई करते तो ये अब का समय आ जाता निकलने का। I hope कि आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर समझ में नहीं आया कुछ भी तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कभी ना कभी इसको क्लियर कर दूंगा। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन है कि एक विशेष दूरी एक विशेष चाल से तय की गई, एक विशेष दूरी एक विशेष चाल से तय की गई, ठीक है, इससे अधिक दूरी इससे दुगनी समय में तय की गई, तो दोनों चालों का अनुपात क्या है। यानी कि यहाँ पर एक भी कुछ भी आपको दिया नहीं गया है, सब कुछ आपको क्या करना है दोस्तों, मानना पड़ेगा, ठीक है। एक विशेष दूरी मैं मान लेता हूँ एक्स दूरी है वो, एक विशेष दूरी, एक विशेष दूरी एक विशेष चाल से तय की गई, ठीक है, यदि इससे आधी दूरी, अगर इससे आधी दूरी यानी कि इसकी आधी दूरी दुगने समय में तय की जाए, तो यहाँ पर मैं इससे आधी दूरी को लिख लेता हूँ, आधी ऐसे तो लिखेंगे इसकी, इससे दुगने समय में तय की जाए या की गई हो तो दोनों चाल का अनुपात कितना होगा। तो यहाँ पे ये जो अनुपात लिख के आया ये क्या आया दोस्तों आपके पास, distance आ गया, ठीक है, और कुछ एक टाइम का रेशो भी यहाँ पे निकल के आ रहा है। टाइम का रेशो कैसे निकल के आ रहा है भाई, अगर मैं यहाँ पे दोस्तों इसको ये एक वो उसी दूरी को मैं एक समय में कंप्लीट कर रहा हूँ, तो इस दूरी को मैं दो समय में कंप्लीट कर रहा होगा, आप समझ रहे हैं भाई। अगर मैं ये वाली distance को मैं एक टाइम में कंप्लीट कर रहा होगा, तो ये वाली जो आधी distance है ना इसकी, इसको मैं दो में कर रहा हूँ, क्योंकि ये बोल रहे हैं कि आधी दूरी को दुगने समय में। तो यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेता हूँ। इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करूँ तो दोस्तों ये वाली ना क्या आ जाएगा, इस वाली एक्स को यानी कि ये वाली दूरी को कवर करने में मेरे को चार समय लग जाएगा, यानी कि ये रेशो और ये रेशो बन के आया है, ठीक है। अब ये रेशो क्या बन के आया, ये टाइम का आ गया, वन इस टू फोर क्या आ गया, टाइम का रेशो है, और चाहिए किसका, speed का। तो टाइम का अपोजिट क्या होता है, speed.
ठीक है ना। तो फोर is to one आपका क्या आ जाएगा, ये स्पीड का रेशो आ जाएगा। समझ में आया नहीं है तो फिर से बता देता हूँ। ए, यहाँ पे बोला गया कि एक विशेष दूरी को एक विशेष चाल से तय की गई, यदि इसे यानी कि एक विशेष दूरी x मान ली मैंने और उसको कवर किया मैंने एक ही समय में, ठीक है, वन मान लेता हूँ, मतलब वो मानने वाली बात है, आप दस भी मान सकते हैं, फिर जीरो हटा के फिर भी वन ही आएगा। सौ मान लीजिए, इधर भी जीरो हटा हट जाएगी फिर भी वन ही आएगा, ठीक है ना। तो मैंने इस x दूरी को एक आ, समय में कंप्लीट किया है, इससे आधी दूरी को दो समय में, यानी कि इससे दुगने समय में किया है, तो यहाँ पे वन माना था तो यहाँ पे टू मान लूँगा। तो इसको मैंने क्या कर लिया, सिंप्लीफाई कर लिया, ठीक है, दो दूनी चार करके, यानी कि इसी x को मैं चार समय में कंप्लीट करूँगा। तो ये जो रेशो आया ना दोस्तों वन इस टू फोर का, ये टाइम का रेशो आ गया, और टाइम के रेशो का अपोजिट होता है दोस्तों स्पीड का रेशो। तो पूछा था यहाँ पे दोनों चालों का अनुपात क्या होगा, तो स्पीड का ratio four is to one हो जाएगा। अगर टाइम का वन इस टू फोर है तो स्पीड का फोर इस टू वन, ये मैंने अभी आपको बताया था थोड़ी देर पहले ही, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे, ये तो हो ही गया हमारा। अगला क्वेश्चन आ जाता है, एक निश्चित दूरी तय करने जा रहे दो व्यक्ति जो कि ए तथा बी की चालों का अनुपात थ्री टू फोर है, मंजिल तक पहुंचने में ए बी से तीस मिनट अधिक लेता है, ए द्वारा दूरी को तय करने में लिया गया समय कितना होगा, ये आपको बताना है, ठीक है। तो ये देखिए ए और मैं यहाँ पे रेड ही ले लेता हूँ कलर, ठीक है, यहाँ पर ए मान ले रहा हूँ, यहाँ पे बी मान ले रहा हूँ, ठीक है। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि एक निश्चित दूरी को तय करने में दो व्यक्ति ए और बी की चालों का अनुपात क्या है, थ्री इज टू फोर. ध्यान से सुनिएगा, ये सारा खेल स्पीड और चाल में खत्म हो जाएगा यहीं पे। और क्या है, अनुपात थ्री इज टू फोर है, मंजिल तक पहुंचने में ए बी से तीस मिनट अधिक लेता है, अगर स्पीड इतना है तो टाइम क्या हो जाएगा, फोर इज टू थ्री. समझ आना स्टार्ट हो गया होगा अब तो। इन दोनों के बीच में केवल वन का डिफरेंस, वैसे टाइम में कितने का डिफरेंस दोनों के बीच में तीस मिनट का, तो one is equal to thirty. पूछा क्या गया है, ए द्वारा इस दूरी को तय करने में लिया गया समय कितना होगा, तो ए का टाइम निकालने के लिए फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि 120 मिनट, ठीक है भाई। ए यहाँ पे टाइम कितना ले रही है, फोर, तो मल्टीप्लाई कर देंगे किसकी, यहाँ पे थर्टी मिनट आ रहा है एक रेशो का, तो मल्टीप्लाई कर देंगे थर्टी की, तो आपका 120 मिनट आ गया। 120 का मत, मिनट का मतलब घंटे में पूछा जाए तो दो घंटे लग जाएंगे। समझ आ गया सभी को? बताइए भाई दोस्तों, समझ आ रहा है? चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अब देखिए ये दोस्तों आपका क्वेश्चन नंबर कौन सा होगा, थर्टीन क्वेश्चन नंबर है I think ये। दो नगर ए और बी के बीच की दूरी 22 किलोमीटर है। अब देखिए स्टार्टिंग कर दिया करें बिल्कुल एकदम यहीं से। ए और बी दो नगर है, दोनों के बीच की जो दूरी है 22 किलोमीटर है। एक साइकिल सवार 8 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से ए से बी की ओर चलता है, ठीक है, 8 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से, यानी कि वो इधर से चला 8 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से।
इसके आधे घंटे बाद दूसरा साइकिल सवार 10 मिनट, सॉरी 10 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से बी से ए की ओर चलता है, वे दोनों ए से कितनी दूरी पर मिलेंगे? अब यहाँ पे थोड़ा सा जो ट्विस्ट है ना, ए वाला जो बंदा है दोस्तों, ये आधा घंटा पहले चल दिया था, यानी कि ये आधे घंटे में कितने distance अकेले ने कवर कर ली होगी, तो वो कवर कर ली होगी चार घंटे, क्योंकि सॉरी चार किलोमीटर, क्योंकि एक घंटे में आठ किलोमीटर कवर करता है। यहाँ पे समझा देता हूँ भाई, इसने पूरी distance को, यानी कि पूरी distance बाईस किलोमीटर है, ठीक है ना, इस 22 किलोमीटर को ए 8 किलोमीटर प्रति घंटा और बी 10 किलोमीटर प्रति घंटा से कवर करते हैं, और ये आधा घंटा पहले चलता है तो आधे घंटे में चार किलोमीटर कवर कर चुका होगा, तो टोटल रिमेनिंग distance में से मैं चार किलोमीटर घटा लूँगा। तो अभी जो कवर करनी है ना इनको, इनको करनी है अट्ठारह किलोमीटर कवर, ठीक है, और समय निकालना है। तो यहाँ पे अट्ठारह को मैं डिवाइड करूँगा दोस्तों दोनों की चाल से प्लस करके, ठीक है भाई, दोनों की चाल प्लस करके कितने आ जाएगी, दस और आठ अट्ठारह, तो अट्ठारह को अट्ठारह से डिवाइड कर दूंगा, एक घंटे बाद मिल जाएंगे। पूछा था दोस्तों ए से, ए से कितनी दूरी पर मिलेंगे, तो ए पहले चार किलोमीटर चल चुका था, एक घंटे में कितना चलेगा, आठ और चल देगा, तो चार प्लस आठ तो बारह किलोमीटर पर मिलेंगे। कहाँ से, ए की साइड से अगर चलते हैं। समझ गए कैसे, चार किलोमीटर पहले चल चुका था, एक घंटे बाद ये मिल जाएंगे, यानी कि एक घंटे में कितना और चला होगा, आठ किलोमीटर, तो बारह किलोमीटर टोटल आ जाएगा। I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा। अब दो, दोस्तों ये वाला जो क्वेश्चन मैं कवर कराने वाला हूँ ना, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए बोलता हूँ कि वीडियो को पूरा एंड तक देख लिया करें, क्योंकि वीडियो के एंड में आपको कब, हर एक वीडियो के एंड में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही मिलेंगे, क्योंकि स्टार्टिंग में यार हार्ड क्वेश्चन ही रख सकते हैं। और इसकी एक ट्रिक है जिसको आप विद इन सेकेंड सोल्व कर लेंगे, और ये वाले क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट एग्जाम में देखने को भी मिलेंगे। क्वेश्चन कह रहा है कि एक व्यक्ति अपने घर से दफ्तर तक साइकिल द्वारा आठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है, पंद्रह मिनट देरी से पहुंचता है, परंतु दस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाने पर तीन मिनट देरी से पहुंचता है। उसके घर से दफ्तर की दूरी कितनी होगी? अब देखिए दोनों कंडीशन में वो देरी से पहुंच रहा है। अब इसमें अलग-अलग कंडीशन बनेगी, इसीलिए मैं इस कंडीशन पे ध्यान दे रहा हूँ। जब वो आठ किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चलता है तब तो वो पंद्रह मिनट देरी से पहुंचता है, देरी से। और जब वो अपनी स्पीड बढ़ा के दस किलोमीटर प्रति घंटा से चलता है तो उस कंडीशन में वो तीन मिनट देरी से पहुंचता है। कि दोनों केस में क्या है, देरी हो रही है। तो इस कंडीशन में दोस्तों मैं आपको distance निकालनी बता देता हूँ, ठीक है। आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखना है डेल्टा टी मल्टीप्लाई पहले वाली speed one multiply speed two upon में, ठीक है। यहाँ पे आपको लिखना है स्पीड वन और ये आपका स्पीड टू। इस तरीके से आपका ये क्या रहेगा, एक वो बन जाएगा।
मतलब ये ट्रिक मान लीजिए आप, बस इसको याद करना है। अगर दोनों साइड में देरी होगी तब की मैं बात कर रहा हूँ, अगर दोनों साइड में देरी होगी तो ये बीच में जो है ना यहाँ पे माइनस होगा। अगर दोनों साइड में, एक साइड में देरी और एक साइड में जल्दी पहुँच जाएगा, मतलब भाई एक अभी तो इसको देरी लग रही थी, अगर ये स्पीड बढ़ा दे यहाँ पे जल्दी पहुँच जाए तो उस कंडीशन में प्लस कर देंगे। ये ट्रिक आप नोट कर लीजिए। अब देखिए क्वेश्चन कैसे सोल्व होता है। यहाँ पर देखिए मैंने ये चीज़ बताई आपको, बारह, यहाँ पे दोस्तों आप लिखेंगे, जब इन दोनों को वो करेंगे आप, अब डेल्टा टी कैसे निकालेंगे वो वो सीख लीजिए एक बार। जब दोनों साइड में देरी होगी तो माइनस करेंगे, यानी कि पंद्रह में से तीन माइनस कर दिए तो बारह, तो बारह डेल्टा मल्टीप्लाई आठ मल्टीप्लाई दस। अब यहाँ पर दोस्तों मिनट है इसलिए इसको सिक्सटी से डिवाइड करना पड़ेगा क्योंकि पूरा खेल घंटे में चलता है, ठीक है, वन आवर में, टू our में, हाँ आवर्स में चलेगा। तो बारह बटे साठ कर लिया। यहाँ पे मैंने बोला था स्पीड का दोनों का डिफरेंस लेंगे, तो ये आठ किलोमीटर प्रति घंटे से चलता था, फिर दस किलोमीटर प्रति घंटा, तो दो से रख देंगे यहाँ पे। ये आपका बारह पंजे साठ, पाँच दूनी दस, ऐसे कट गया, तो ये आठ पंजे चालीस, यानी कि ये आपका आ गया आठ किलोमीटर आ गया, ठीक है। तो distance क्या है, एट किलोमीटर की है, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। ये तो हो गया आपका जब दोनों कंडीशन में देरी होगी। अब कंडीशन आ जाती है, एक साइड में देरी हो रही थी तो दूसरी साइड में वो पहले पहुंच गया। एक विद्यालय की बस किसी गांव से विद्यालय तक 12 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलने पर 8 मिनट देरी से पहुंचती है, परंतु जब 20 किलोमीटर हो जाता है, 12 किलोमीटर की बजाय जब वो स्पीड बढ़ा के 20 किलोमीटर प्रति घंटा से जाता है, चाल से जाने पर वह विद्यालय के समय से 10 मिनट पहले पहुंच जाता है। तो गांव में विद्यालय के बीच की दूरी कितनी होगी? तो इस कंडीशन में दोस्तों मैंने आपको जो बताया था वो ध्यान है। देखिए कैसे, यहाँ पे अब की बार कितनी मिनट देरी से पहुंच रहा था वो पहले, आठ मिनट देरी से, और अब वो यहाँ पर देखिए दस मिनट पहले पहुंच गया। दोनों को प्लस करके यहाँ पे लिख लीजिए दोस्तों अट्ठारह। समझ गए? समझ आया नहीं आया ये बताइए। अच्छा दोस्तों मैंने शायद आपको एक चीज़ गलत बताई थी यहाँ पे, वो गलती से हो गया ऐसा। यहाँ पे हमेशा जो स्पीड होगी ना वो उन दोनों का डिफरेंस ही आएगा नीचे, वो डेल्टा टी में होगा केवल प्लस और माइनस। जब दोनों साइड में देरी होगी तो माइनस होगा, जब एक साइड में देरी और एक साइड में पहले पहुंचेगा तो प्लस होगा, ठीक है। बाकी स्पीड में दोनों कंडीशन में ही दोस्तों माइनस करना है। तो यहाँ पर अब की बार आठ मिनट देरी से पहुँचता था, दस मिनट पहले पहुँचने लगा, तो डेल्टा टी आपका आ जाएगा एट्टीन। बाकी दूरी जो स्पीड है आपकी बारह और बीस से मल्टीप्लाई करेंगे, अपॉन में बारह और बीस का डिफरेंस लेंगे आठ, और यहाँ पे अट्ठारह मिनट है तो साठ से इसलिए डिवाइड कर देंगे, काट दीजिए इसको, आपकी यहाँ पे दूरी आ जाएगी नौ किलोमीटर से, ठीक है। I hope कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ आ गया होगा दोस्तों, ठीक है।
अब बताइए, एक क्वेश्चन और मैं आपसे ऐसा पूछ लूँ तो आप लोग कर देंगे, तो इसका आंसर बताइएगा दोस्तों। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका ये, इस क्वेश्चन का लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप लोग बताएंगे कमेंट बॉक्स में कि इसका आंसर क्या होगा। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, कितने किलोमीटर होगा, मैं ऑप्शन भी दे देता हूँ, तीन किलोमीटर, दो किलोमीटर, पाँच किलोमीटर या छः किलोमीटर distance होगी। कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। ये आपका आज का लास्ट क्वेश्चन था। तो दोस्तों Only Top Study पर आप लोगों को कैसा लगा पढ़ के जल्दी से बताइएगा कमेंट बॉक्स में। पीडीएफ लेने के लिए Telegram ज्वाइन कर लीजिएगा, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। ये हमारा What's App number है, इसको ज्वाइन कर लेंगे तो आप लोगों को हर चीज़ का अपडेट मिलता रहेगा। व्हाट्सअप पे भी आपका कोई डाउट आता है किसी भी क्वेश्चन में, वो भी मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट वहीं पे बता दूंगा, कोई चार्जेस नहीं है इसके एक्स्ट्रा, ठीक है। बस आप अपने दोस्तों को इस चैनल पर जो भी चीज़ अपलोड हो रही है अपने दोस्तों तक पहुंचाइए, उनको भी जोड़िए और उन तक भी ये फ्री ऑफ कंटेंट जो है चल रहा है हमारा, इन तक पहुंचाइएगा। बाकी सारी वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, bye bye everyone.